ये Jade plant की कटिंग है जिसको अभी कुछ दिन पहले ही मैंने ग्रो किया था और आप रिज़ल्ट देख ही सकते हैं, मेरी जितनी भी कटिंग्स थी सबकी ग्रोथ कितनी अच्छे से हो गई है, सब में रूट्स आ गई हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप इसकी कटिंग लगाना चाहते हैं तो आपको किस तरीके से लगानी चाहिए और इसकी केयर कैसे करनी चाहिए, इसे कौन सा फर्टिलाइज़र देना चाहिए, सभी के बारे में मैं पूरी डिटेल में आपको बताऊंगी। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? लव फॉर Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि आप मेरे Jade plant को देख ही सकते हैं और उसमें मैंने एक कॉइन भी रखा है। तो ये मैंने क्यों रखा है, किस लिए रखा है, इससे रिलेटेड वीडियो मैं बना चुकी हूँ, तो मैं आई बटन पे लिंक लगा दूँगी, अगर आपको जानना है तो आप वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं। अभी फ़िलहाल मैं आपको अपनी कटिंग अपडेट दिखा रही हूँ Jade plant की, जो मैंने अभी कुछ दिन पहले ही ग्रो किया था और उनमें काफ़ी अच्छे से रूट्स आ गई हैं। ये देखिए आप। तो इसके लिए दो तीन चीज़ें हैं जिनका हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा तो हमारी कटिंग बहुत ही अच्छे से ग्रो करती है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि कटिंग को ग्रो करने के लिए बरसात का मौसम बहुत ही अच्छा होता है और इस मौसम में अगर आप कोई भी कटिंग लगाएंगे तो वो ईजिली लग जाएगी। और Jade plant की कटिंग लगाना तो बहुत ही आसान होता है। अगर आपके पास ये प्लांट नहीं है और आप इसे अपने घर में ग्रो करना चाहते हैं तो आप किसी के यहाँ से भी एक छोटी सी कटिंग लेके और अपने घर में लगा लीजिए, जिसको मैं अभी आपको बताऊंगी कि किस तरीके से लगाना है। तो फिर आपके पास भी Jade plant बहुत ही अच्छे से ग्रो होगा और पूरा एक प्लांट तैयार हो जाएगा उस छोटी सी कटिंग से। Jade plant की केयर में सबसे पहले मैं आपको जो चीज़ बताना चाहती हूँ वो ये है कि हमारे Jade plant को जो हमें सॉइल देनी है वो वेल ड्रेन सॉइल देनी होगी। उससे क्या होगा कि पानी रुकेगा नहीं और जब पानी रुकेगा नहीं तो हमारे प्लांट्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपको कटिंग लगानी है तो ये बहुत सही मौसम है कटिंग लगाने का, तो आप अभी भी कटिंग लगा सकते हैं। अभी भी आपके पास 15 से 20 सितंबर तक का टाइम है। वैसे Jade plant की कटिंग किसी भी मौसम में लगाइए ग्रो हो जाती है, क्योंकि ये कोई बहुत टिपिकल प्लांट नहीं है। बस हाँ, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही होती है या बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है तो थोड़ा सा टेम्परेचर जब बहुत हाई या बहुत लो हो जाता है तो कटिंग ग्रो करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। अदरवाइज़ आप कभी भी ग्रो करिए, बहुत ईजिली ग्रो हो जाती है। तो इसके लिए हमें सॉइल कैसी चाहिए, सॉइल वेल ड्रेन होनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे तीन चीज़ें ली हैं, एक तो है गार्डन की सॉइल, दूसरा है बजरी और तीसरा है वर्मी कंपोस्ट। तो बजरी नहीं है तो आप बालू या रेत कुछ भी ले सकते हैं और तीनों को इक्वल मात्रा में लेना है आपको। अभी आपको और कोई फर्टिलाइज़र नहीं देना है इस समय प्लांट में, हमें सिर्फ इन तीन चीज़ों से ही अपनी कटिंग को ग्रो करना है। तो मैंने एक छोटा सा पॉट ले लिया है, उसी में मैं सारी सॉइल को डाल दे रही हूँ। और जब आप कटिंग वगैरह करें तो पूरा कोशिश करिए कि आप शाम का टाइम चुनिए, क्योंकि ऐसे कटिंग वगैरह लगाना हो या रिपॉटिंग करनी हो तो ऐसे में शाम का टाइम बहुत अच्छा होता है।
तो मैं तो आपसे यही कहूँगी कि आप शाम के टाइम ही रिपोर्टिंग करिएगा या फिर कटिंग को लगाइएगा। अगर कोई मोटा कंकड़ पत्थर मिल जाए तो वो आप तुरंत हटा दीजिए, क्योंकि वो प्लांट्स की जो रूट्स होती हैं उनको डेवलप करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम कर सकता है। बारीक या छोटे मोटे कंकड़ होते हैं तो वो कोई बात नहीं, लेकिन अगर मोटे बड़े कंकड़ हैं जो फूटेंगे नहीं तो ऐसे कंकड़ों को फेंक दीजिए निकाल के। उसके बाद लगभग मैंने दो इंच गमले में स्पेस छोड़ के और बाकी पूरा गमला मैंने सॉइल से भर दिया है। अब हमें कटिंग कौन सी लेनी है अपने प्लांट की जो हमारी ईजिली ग्रो हो जाए, तो इसके लिए आपको बहुत ट्रिक या बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। जो भी प्लांट में ग्रोथ आपको बाहर की तरफ दिख रही है या आपको लग रहा है कि ये ग्रोथ मेरे प्लांट के लिए एक्स्ट्रा है या वेस्ट है, तो आप उस तरह की कटिंग ले लीजिए। लंबी कटिंग भी ले सकते हैं, छोटी कटिंग भी। मैं आपको हर तरह की कटिंग यहाँ पे लगा के दिखाती हूँ। जैसे मैंने दो लंबी कटिंग भी ली है और एक मैं एक छोटी सी कटिंग भी आपको काट के दिखाती हूँ, क्योंकि मतलब आप दो इंच की कटिंग भी अगर पा जाते हैं ना कहीं से तो भी आप इसको लगा दीजिए और ये बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाएगी। आपको बहुत ज़्यादा लंबी या बहुत पुरानी कटिंग काटने की ज़रूरत नहीं है। दो से तीन इंच की कटिंग भी आप लगाएंगे तो वो भी ग्रो हो जाएगी। इतना ज़्यादा हार्डी और इतना ज़्यादा ईजी टू ग्रो प्लांट होता है ये। अब एक दो चीज़ें हैं जो हमें करनी है। क्या करनी है कि जो स्टेम हमें सॉइल के अंदर रखनी है वहाँ पे जितनी भी लीव्स हैं उन्हें हमें हटा देना है। तो जो हिस्सा सॉइल के अंदर रहेगा, स्टेम पे जितनी भी लीव्स थी वहाँ की मैंने सारी हटा दी हैं। और अब मैंने एक सीज़र की हेल्प से थोड़ा सा स्पेस कर लिया है सॉइल के बीच में, होल कर लिया है। अब उसी होल में मैंने अपने प्लांट को रख के और हल्का सा प्रेस कर दिया है। इसी तरीके से मैं अपनी और भी बाकी जो कटिंग है उनको लगा लूँगी। कटिंग लगाने के टाइम पे आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो कटिंग हो उसको आप काटिए और काटने के बाद तुरंत लगा दीजिए, तो इससे थोड़े से चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हो जाते हैं प्लांट के ग्रो करने के। हालांकि Jade plant है तो आप थोड़ी देर भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कटिंग काट के और तुरंत लगा देंगे तो वो ज़्यादा बेटर होगा और अच्छा रिजल्ट भी आपको मिलेगा। तो मैंने अपनी प्लांट की जो तीन कटिंग काटी थी, जिसमें से दो बड़ी कटिंग थी और एक अब मैं आपको छोटी कटिंग दिखा रही हूँ ताकि आपको लगे कि हाँ कि छोटी कटिंग भी ग्रो हो सकती है। ये देखिए आप कितनी छोटी कटिंग है ये। तो अगर आप इतनी छोटी कटिंग भी Jade plant की कहीं पा जाते हैं तो आप ले आइए, ये भी ग्रो हो जाएगी, हंड्रेड परसेंट ग्रो हो जाएगी। बस जैसे मैं बता रही हूँ आपको उसी तरीके से फॉलो करनी है। उसके बाद जो मैंने पहले कटिंग लगाई थी जिनमें रूट्स आ गई हैं, मैं उनको भी इसी में ही लगा दे रही हूँ। और इसके बाद अब मैं आपको आगे इसका अपडेट दूंगी जब इसमें और अच्छी ग्रोथ हो जाएगी। और हाँ, जब हम प्लांट की कटिंग ग्रो करेंगे इसके बाद लगभग एक हफ्ते तक इसको सेमी शेड एरिया में ही रखिएगा।
जहाँ प्लांट को सनलाइट तो मिले पर डायरेक्ट सनलाइट ना मिले। जब इसमें अच्छे से ग्रोथ हो जाएगी उसके बाद फिर आप इसे फुल सनलाइट में रख सकते हैं तीन से चार घंटे के लिए, तो फिर इसकी ग्रोथ और भी अच्छी होने लगेगी। इसको सनलाइट की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप इसको घर के अंदर रख देंगे और वहाँ उजाला नहीं होगा, सनलाइट नहीं आएगी, तो इसकी उतनी अच्छी ग्रोथ नहीं हो पाएगी। फिर आप लोग कहेंगे कि हमारे प्लांट की ग्रोथ ही नहीं हो रही है। तो सनलाइट तो आपको इसे देनी पड़ेगी। अगर आप इसे अपने घर में रखते हैं तो विंडो पे रखिए या ऐसे डोर पे रखिए जहाँ खूब तेज़ धूप आती हो। कम से कम दो से तीन घंटे की धूप तो इस प्लांट को आपको देनी पड़ेगी। इस प्लांट में ओवर वाटर नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप ओवर वाटर करेंगे तो इसके प्लांट्स के रूट गलना शुरू हो जाएंगी, स्टेम और लीव्स भी एकदम मुरझा जाएंगी। उसका क्या रीज़न है चलिए मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि आप ये लीव देख रहे हैं, मैंने इसको थोड़ा सा कट कर दिया और अब मैं इसको प्रेस कर रही हूँ, तो आप देखिए इसके अंदर पानी है। तो ये प्लांट ऐसा होता है जिसकी लीव्स में पहले से ही बहुत पानी स्टोर होता है। ऐसे में अगर आप उसको ओवर वाटर करते रहेंगे तो इसकी जो लीव्स हैं वो मुरझा जाएंगी और पीली पड़ पड़ के झड़ झड़ के प्लांट में गिरने लगेंगी। तो इससे भी आपके प्लांट की ग्रोथ ख़त्म हो जाएगी धीरे धीरे। तो प्लांट को ओवर वाटर नहीं करना है। जैसी सॉइल मैंने आपको अभी बताई है उस तरह की सॉइल देनी है। हाँ, मैं अब आपको fertilizer बता देती हूँ कि fertilizer हमें क्या देना है जब प्लांट की ग्रोथ अच्छी होने लगे तब। आप देखिए मेरे प्लांट की सॉइल, अभी हमारे यहाँ कल बहुत बारिश हुई है और बारिश होने के बाद फिर जब मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा रेन हो गया है तो मैंने प्लांट को साइड में रख दिया था। और देखिए दिन होते होते हमारे प्लांट की सारी सॉइल एकदम ऊपर से ड्राई हो गई है। हल्का सा मॉइस्चर है लेकिन देखिए सॉगी नहीं है सॉइल। ये क्यों है? क्योंकि मैंने अपनी सॉइल को वेल ड्रेन सॉइल बनाया है। इससे हमारे प्लांट में कभी भी पानी स्टोर नहीं होगा और पानी ज़्यादा स्टोर नहीं होने से ओवर वाटर का कोई भी प्रॉब्लम प्लांट में नहीं आएगा। तो इसी तरीके से आपको वेल ड्रेन सॉइल रखनी है। fertilizer क्या देना है? Jade plant में आप महीने में एक बार दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट और आधा चम्मच बोन मिल दे दीजिए। इतना इस प्लांट के लिए fertilizer बहुत है। अगर आप इसकी ग्रोथ थोड़ी फास्ट करना चाहते हैं तो आप एक लीटर पानी में half spoon Epsom salt mix करके वो भी प्लांट को दे सकते हैं। उससे प्लांट की जो लीव होती हैं वो काफ़ी ग्रीन होंगी और काफ़ी शाइनी भी दिखेंगी। इस वीडियो में जो भी fertilizer मैंने आपको बताया है वो सब मेरे Amazon Gardening स्टोर पे आपको मिल जाएगा। तो अगर आपको परचेज़ करना है तो आप वहाँ से ले सकते हैं। कटिंग को लगाने के बाद उसको पानी ज़रूर दीजिएगा। जब हम पहली बार प्लांट को पानी देते हैं तो फुल वाटर देना चाहिए। और अब मैंने उस कॉइन को वापस रख दिया है। भूलिएगा नहीं, अगर आपको जानना है मैंने अपने प्लांट में कॉइन क्यों रख रखा है तो आई बटन पे लिंक मैं दे दूंगी, आप वहां से देख लीजिएगा।
इससे आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगी। एक चीज़ मैं और बताती हूँ आपको, मैंने देखा है इस बरसात के मौसम में मेरे Jade plant में मिलीबग लग गई थी, जो वाइट मिलीबग होती हैं। तो उसके लिए मैंने क्या किया कि मैं पंद्रह दिन में एक बार इंसेक्टिसाइड का स्प्रे कर देती थी। उस स्प्रे से जो भी प्रॉब्लम थी वो एकदम दूर हो गई। तो इसके अलावा और प्लांट में कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आती है, बहुत ही ईजी टू ग्रो प्लांट है और लकी भी बहुत माना जाता है। तो अगर आप इसको लगाना चाहते हैं, इसकी केयर करना चाहते हैं, तो जिस तरीके से मैंने आपको बताया है आपको बस वही स्टेप फॉलो करने हैं। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और प्लांट से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप कमेंट्स के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। मैं ज़रूर आपके कमेंट्स का रिप्लाई करूंगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।